महराश्ट्र में कुर्णा से जंग जारी है कुर्णा के बढ़ते मामलों को देखते हुए राज्यसरकार ने 15 जुन तक लौकडाउन और कड़े निर्भन लगाये है हाला कि रोग इसका पालन करते नहें देख रहे महराश्ट्र में अप्रिल में महिने में कुर्णा वारस की मामलों में 30 सी इसाफा हुआ था पिछले दो माह कुर्णा की बढ़ते मामलों को देखते हुए राज्यसरकार ने 15-15 दिन के लिए लोकडाउन लगाया गया था सरकारे गाइडलाइन के अनुसार होटल, रेस्टोरेंट, दुकानदार होई या फुटपात में पारसल सुधा उपलब कराए गई है उसके बावचियों भी सावने शहर में ग्रहकों को खुले आम बीच रास्तों में नास्ता करते बारी संक्या में देखा जा सकता है तथा कोरणा काल में रस्तों पर साग भाजी तथा फलों की दुकानों की बार सी आई है जबकि शासंत के निर्देशा नुसार इन हाथ ठेलों की स्थाई तोर पर नहीं तो शहर में घूम घूम कर व्यवसाई करने की अनमती है जिससे रास्तों पर साग भाजी खरीदी है तो उबढ़ने वाली को रोका जाए किन्तु नगर प्रशासंत की लचर रवये की कारण सब चलता है कि सिती बंद पुनह कोरणा संक्रमन का बढ़ावाद देने है तो ललाई थै अगर वक्त रहते नगर पाली का अधिकारियों ने इस पर रोक नहीं लगाई तो सावनीर में तीसरी लहर आनी में समय नहीं लगीगा जिसकी कीमत शहर वास्यों को चुकानी पड़ीगी राजसरकार कोरणा संक्रमन को कम करने की हर संभव कोशिश कर रही है लेकिन सिती वैसी ही बनी हुई है कोरणा के बढ़ते मामलों के साथ साथ संक्रमन से मौदों का आकड़ा भी लगातार बढ़ रहा है ऐसे में प्रशासंद्वारा लोगों से उची दूरी बनायर रखने, मास का प्रयोग करने और जरुवत पढ़ने पर ही गर से बाहर निकलने की अपील की जारी है राजुस सरकार ने कोरोना नियम तोड़ने वालों पर सकते से कारवाय करने की भी निर्देश चारी किये है